नमस्कार दोस्तों, आज है 23 सितंबर 2019 और 23 सितंबर 2019 से करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं सभी को डिटेल में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप इस वीडियो का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। देखो दोस्तों, कल की डेट में मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में फाइनल में इंडिया का एक भी बॉक्सर आज तक नहीं पहुंच पाया है। लेकिन अभी कल की डेट में मैंने जो क्वेश्चन करवाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि भारत के एक बॉक्सर हैं जिनका नाम है अमित पंघाल, उन्होंने इतिहास रच दिया है क्योंकि वो वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप मैच के फाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय बॉक्सर बने थे। पूरा इंडिया इस चीज को लेकर आस लगाए हुए है कि अमित पंघाल जो है इसमें गोल्ड मेडल जीतकर भारत का नाम रोशन करेंगे, और अगर वो गोल्ड मेडल नहीं भी जीत पाते हैं तो भी वो फाइनल में पहुंचकर ही इतिहास रच चुके हैं। तो यहाँ पर देखो, इसका फाइनल मैच जो है वो भी हो चुका है और मैं अब आपको बताता हूँ कि इसमें अमित पंघाल ने उस इवेंट को जीत पाया है या नहीं जीत पाया है। तो देखो, इसको लेकर क्वेश्चन क्या बना है। क्वेश्चन यहाँ पर यह बना है कि वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में अमित पंघाल ने कौन सा पदक जीत लिया है। तो यहाँ पर सभी की धड़कनें तेज हो रही होंगी। देखो, आपको बता देता हूं कि संयोगवश अमित पंघाल इसमें गोल्ड मेडल नहीं जीत पाए, फाइनल मैच में वो हार गए। फिर भी हमारे लिए अच्छा है, उन्होंने यहाँ पर सिल्वर मेडल जीता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि अमित पंघाल ने इस इवेंट में सिल्वर मेडल जीतकर देश का नाम रोशन कर दिया है। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले फोटो दिखा देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो अमित पंघाल का फोटो, जो कि पूरे भारत के इतिहास में पहले ऐसे बॉक्सर बने हैं जिन्होंने वर्ल्ड चैंपियनशिप में, वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता है। अभी तक देश का कोई भी बॉक्सर वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीतकर देश का नाम रोशन नहीं कर पाया था। इससे पहले चार ऐसे बॉक्सर थे जो कि यहाँ पर ब्रोंज मेडल ऑलरेडी जीत चुके थे। इस बार पहली बार सिल्वर मेडल जीता है, लेकिन ऐसी आशा करते हैं कि जल्दी ही हम लोग भी इस इवेंट में गोल्ड मेडल जीतकर लाएंगे। आप देखो, इससे रिलेटेड और क्वेश्चन क्या बन सकते हैं वो समझते हैं। चूंकि ये अमित पंघाल का नाम इस समय बड़े ट्रेंडिंग पे चल रहा है, तो छोटे मोटे एग्जाम जैसे कि रेलवे हो गया, वहां पर यह पूछा जा सकता है कि अमित पंघाल किस खेल से संबंधित है, तो आंसर टिक कर देना ये जो बॉक्सिंग से संबंधित है। रेसलिंग पर टिक करके चले मत आना, बॉक्सिंग अलग होता है, रेसलिंग अलग होती है, ठीक है। तो बॉक्सिंग यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब अगर आपसे पूछा जाए तो ये जो अवार्ड है, ये जो सिल्वर मेडल है, ये अभी किस कैटेगरी में जीता है, तो आंसर टिक कर देना बावन किलोग्राम के भार कैटेगरी में इसको जीता है, ठीक है।
साथ ही साथ मैं यहाँ पर आगे देखो फोटो भी आपको दिखा चुका हूँ। इसके अलावा आपको दोस्तों इस बार हमारी जो खुशी है वो डबल इस वजह से भी हो गई है क्योंकि हमारे पहली बार ऐसा हुआ है कि एक और बॉक्सर हैं जिन्होंने तिरसठ किलोग्राम कैटेगरी में ब्रोंज मेडल जीता है और इसी इवेंट में जीता है, उनका नाम है मनीष कौशिक। मनीष कौशिक ने तिरसठ किलोग्राम कैटेगरी में वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में ही ब्रोंज मेडल जीत लिया है। तो यहाँ पर दो दो मेडल भारत को यहाँ पर इस इवेंट में मिल पाए हैं, इस वजह से डबल खुशी इस बार हमको सेलिब्रेट करेंगे। तो यहाँ पर आ, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो हमारा क्या बना है। दोस्तों आप सभी ने ऑस्कर अवार्ड का नाम तो जरूर सुना होगा। ऑस्कर अवार्ड को लेकर क्वेश्चन क्या बना है कि किस भारतीय किस फिल्म को नाइन्टी सेकेंड ऑस्कर अवार्ड के लिए best international feature film category में भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में शामिल कर दिया गया है। तो यहाँ पर देखो भारत की जिस मूवी को इसमें शामिल किया गया है गली बॉय इसका नाम है। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, गली बॉय को। लेकिन एक चीज़ मैं बताता हूँ, गली बॉय जैसी मूवीज़ को अगर ऑस्कर के लिए भेजा जाएगा तो इससे भी अच्छा कंटेंट है, इससे भी अच्छी मूवीज़ हैं जिनको ऑस्कर के लिए भेजा जा सकता था, लेकिन यहाँ पर गली बॉय को चुना गया है। आपको ये चीज़ जानकर कैसी लगी आप लोग भी ज़रूर बताना। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। इस बार जो ऑस्कर अवार्ड दिए जाएंगे वो बानवे ऑस्कर अवार्ड दिए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप फोटो भी देख सकते हो गली बॉय का, जिसको ऑफिशियल भारत की तरफ से भेजा गया है ऑस्कर अवार्ड्स के लिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाता है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा करे तो बिल्कुल भी कंजूसी मत करना वीडियो को लाइक और शेयर करने में, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और भी ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, कल की डेट में बड़ी हर न्यूज़ चैनल पर एक इवेंट दिखा रहा था कि हाउडी मोदी नाम का एक आयोजन हो रहा है अमेरिका में। आपको बताना है हाउडी मोदी का आयोजन अमेरिका के किस शहर में किया जा रहा है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा, अमेरिका में एक शहर है जिसका नाम है ह्यूस्टन। ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ह्यूस्टन नाम के शहर में हाउडी मोदी करके एक इवेंट का ऑर्गेनाइजेशन किया जा रहा है। यहाँ पर आप इसका फोटो भी देख सकते हैं जिसमें कि साफ साफ लिखा है, मोदी जी की फोटो दिख रही है, हाउडी मोदी लिखा हुआ है। सितंबर 22 2019 को रात के 10 बजे ये प्रोग्राम टीवी पर आया था और यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक्सास में हाउडी मोदी नाम का ये एनआरजी स्टेडियम में इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। तो ये कौन सी जगह है? ह्यूस्टन नाम की जगह है जहां पर इसको आयोजित किया जा रहा है। 22 सितंबर को ऑर्गेनाइज किया गया है और ऐसी उम्मीद बताई जा रही है कि लगभग पचास हजार लोग इसमें शामिल किए जाएंगे। ये जो ह्यूस्टन है ये एक शहर है। अगर आपसे पूछा जाए अमेरिका के किस राज्य में इसको ऑर्गेनाइज किया गया है तो इसको टेक्सास राज्य में ऑर्गेनाइज किया गया है। साथ ही साथ में आपको पता होगा मोदी जी इस समय सात दिन की अमेरिका की यात्रा पर गए हुए हैं, जिस पर भर भर कर क्वेश्चन बनेंगे। आपको सारे क्वेश्चंस मैं करवाता रहूंगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
फ्रांस के द्वारा हाल ही में भारत की वायुसेना को सौंपे जाने वाले पहले राफेल लड़ाकू विमान का किसके नाम पर नाम रखा गया है? आपको बता दूं, जब पाकिस्तान के साथ में हमारा भी कलेश हुआ था, जिसमें कि अभिनंदन का नाम आपने सुना होगा, ऐसा माना जाता था अमेरिका के एफ सिक्सटीन नाम के लड़ाकू विमान को मार गिराया था उन्होंने, ठीक है। उस समय ऐसी बात हो रही थी, थी कि अगर हमारे पास में राफेल लड़ाकू विमान होता तो हम पाकिस्तानियों को और ज़्यादा अच्छे तरीके से धूल चटा सकते थे। तो ये वही राफेल विमान है जिसके बारे में उस समय बात हो रही थी। तो ये पहला जो राफेल विमान है वो भारत में आ चुका है और उसका जो नाम है वो रखा गया है आर के एस भदौरिया जी के नाम पर। अब ये आर के एस भदौरिया जी कौन है जिनके नाम पर पहले राफेल लड़ाकू विमान का नाम रखा गया है, वो जानेंगे। ये जो नाम है आर के एस भदौरिया, ये भारतीय वायुसेना के अगले चीफ मार्शल हैं, यानी कि चीफ है, अगले प्रमुख हैं। तो ये एयर चीफ मार्शल होंगे अगले, उन्हीं के नाम पर इनका इस राफेल विमान का नाम रखा गया है। इस राफेल विमान का नाम रखा क्या गया है, वो नाम रखा गया आर बी वन, जहां पर आर का मतलब है आर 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 के एस वाला आर और भदौरिया का बी, बी, तो आर बी जीरो वन इसका नाम रखा गया है। अच्छा, एक चीज़ मन में आती है कि एयर चीफ मार्शल तो बहुत सारे हैं, एक से एक टैलेंटेड हैं, लेकिन इनके नाम पर इसका नाम क्यों रखा गया? इस वजह से रखा गया है कि राफेल को भारत में लाने में इनका भदौरिया जी का बहुत बड़ा योगदान रहा है। इसका जो फाइनल पूरा लेआउट था, फाइनल जितने भी एग्रीमेंट्स थे, सभी को इन्होंने तैयार किया था और पूरा रास्ता इन्हीं ने बनाया था, जिस वजह से राफेल के पहले विमान का नाम आर के एस भदौरिया जी के नाम पर रखा गया है। आपको एक और यहाँ पर फोटो दिखा देते हैं, ये आप देख सकते हैं राफेल विमान जिसकी यहाँ पर बात हो रही है। साथ ही साथ में आपको यहाँ पर राफेल विमान की आर के एस भदौरिया जी के साथ में भी फोटो दिखा देते हैं, सो that आप समझ जाओ कि इस राफेल विमान का नाम जो है वो आर के एस भदौरिया जी के नाम पर रखा गया है। साथ ही साथ में आपसे कुछ और पूछा जा सकता है, जैसे कि फ्रांस की किस कंपनी ने, देखो एक चीज़ यहाँ पर समझो, फ्रांस के द्वारा हमको ये विमान मिलेंगे और फ्रांस की किस कंपनी के द्वारा हमको ये प्राप्त हो रहे हैं, तो डसॉल्ट एविएशन नाम की एक कंपनी है जिसके द्वारा राफेल जो है बनाया जा रहा है। राफेल की जो डील थी ये वर्ष 2016 में भारत ने फ्रांस के साथ में एक डील करी थी जिसकी टोटल वैल्यू थी साठ हजार करोड़ रुपए, जिसमें 36 राफेल विमान जो थे भारत ने परचेस किए थे फ्रांस से। तो ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन के पास। उससे पहले आपको बता दूं दोस्तों, लगभग हर एक एग्जाम में 95% से ज़्यादा करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चंस हैं वो हमारे पीडीएफ से ही पूछे जाते हैं। बहुत सारे बच्चे हमें मुझे रेगुलर फॉलो करते हैं जो करंट अफेयर्स और डेली के बेसिस पर मैसेज भी आते हैं। अगर आप भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो करंट अफेयर्स की परचेस करने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक रखा है जिस पर क्लिक करके आप उसे परचेस कर सकते हो।
हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने डेंगू के खिलाफ चैंपियन अभियान की शुरुआत करी है? तो ये जो चैंपियन अभियान है इसकी शुरुआत करी है दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्री के द्वारा, और दिल्ली के मुख्यमंत्री का नाम है अरविंद केजरीवाल। यानी कि अरविंद केजरीवाल जी ने डेंगू के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए चैंपियन नाम का एक अभियान शुरू किया है। इस अभियान की शुरुआत कुछ इस तरीके से होती है कि दिल्ली में हर साल डेंगू का प्रकोप बढ़ जाता है बारिश के बाद में। तो अभी मोदी केजरीवाल जी ने एक प्रोग्राम शुरू किया था जिसका नाम था दस हफ्ते दस बजे दस मिनट, जिसका मतलब था कि आपको दस हफ्तों तक हफ्ते में एक दिन दस बजे दस मिनट के लिए अपने घर के अंदर जितने भी, देखो यहाँ पर फोटो दिखा देते हैं, ऐसी चीजें जहां पर आप पानी भरते हैं, कूलर हो गया, गमले हो गए, इन सब पर जगह जाकर दस मिनट को आपको चेक करना है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि मच्छर का लार्वा वहां पर पनप रहा हो, ठीक है। तो जब इन्होंने ये अभियान शुरू किया था उसके बाद में अभी इन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया है डेंगू के खिलाफ जिस, जिसका नाम है चैंपियंस अभियान। इस अभियान में क्या करना होगा, इस अभियान में उन्होंने एक ऐसी योजना बनाई है कि कम से कम आपको अपने दस दोस्तों को मच्छर के लार्वा की जांच करने के लिए लोगों को बताना है। यानी कि आपको ये वाली चीज़ सबको जाकर बतानी है, दस लोगों को दस हफ्ते दस बजे दस मिनट दस दोस्तों को ये बात बतानी है। तो ये दिल्ली के मुख्यमंत्री के द्वारा शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन बनता है कि एनटीपीसी ने किस राज्य में भारत के सबसे बड़े सोलर पार्क की स्थापना की घोषणा कर दी है। एनटीपीसी ने अनाउंस किया है कि वो भारत के राज्य गुजरात में पूरे इंडिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क जो है वो स्थापित करेंगे। एनटीपीसी ने इसकी घोषणा गुजरात राज्य के लिए की है, जहां पर वो पांच गीगावाट का एक सोलर पार्क स्थापित करने की योजना बना रहे हैं। यहाँ पर आपको सोलर पार्क दिखा देते हैं, कुछ इस तरीके से दिखता है, जो कि इंडिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क बनेगा पाँच गीगाबाइट का, जो कि बनेगा गुजरात राज्य में। एनटीपीसी के इस समय के प्रेसिडेंट और मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम है गुरदीप सिंह, और एनटीपीसी का जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में। तो इतनी सारी चीज़ें आपको एनटीपीसी के बारे में मालूम होनी चाहिए। अगला प्रश्न चलता है, केंद्र सरकार ने कंपनियों के लिए कॉरपोरेट टैक्स जो होता है उसकी दरों को 30% से घटाकर कितना परसेंटेज कर दिया है? तो यहाँ पर ये जो परसेंटेज है इसको कर दिया है 22%, ठीक है। कितने से कितना कर दिया है? 30 से घटाकर इसको 22% कर दिया है। किसके लिए किया है? देखो जितनी भी भारत की कंपनियां होती हैं जो कि इस क्राइटेरिया में आती हैं उनके लिए 30 से 22 कर दिया है, लेकिन जो भारत की कंपनी बाहर की कंपनियां होती हैं उनके लिए ये जो 30 था वो कॉर्पोरेट टैक्स 40% होता है, ठीक है। तो अब ये जो भारत की कंपनियां हैं इनके लिए 22% टैक्स कर दिया गया है। अगर सर चार्ज और सेस मिलाकर बात करी जाए तो लगभग 25% उनको इफेक्टिव टैक्स जो है वो देना पड़ेगा। ये सारे अनाउंसमेंट जो है वो निर्मला सीतारमन जी ने अनाउंस किए हैं। इस समय निर्मला सीतारमन किस पोर्टफोलियो पर हैं, कौन से मंत्री हैं, ये चीज़ आप लोग कमेंट करके बता देना।
अगला क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड अल्जाइमर्स डे किस दिन मनाया जाता है? तो ये जो वर्ल्ड अल्जाइमर्स डे है इसको 21 सितंबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। वर्ल्ड अल्जाइमर्स डे जो है इसको 21 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ पर आपको एक फोटो दिखा देते हैं। अब ये जो वर्ल्ड अल्जाइमर्स डे होता क्या है, इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पर ये जो फोटो आपको दिख रही है, हो सकता है इससे आपको समझ में आ जाए। देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारा जो दिमाग होता है वो यहाँ पर है, दिमाग पे हम जो कुछ स्टोर रखते हैं वो उड़ती हुई यहाँ पर दिख रही है। इसका मतलब ये है कि ऐसे लोग जिनको जिनकी याददाश्त बड़ी कमज़ोर हो जाती है, जो चीज़ों को लंबे समय तक नहीं याद रख पाते हैं, उसको बोला जाता है अल्जाइमर्स बीमारी से ग्रसित लोग, ठीक है, जिसको भूलने की बीमारी होती है। अब इस तरीके से कहोगे सर हम भी जो कुछ पढ़ते हैं हमें लंबे समय तक याद नहीं रहता है, तो क्या सर हमें अल्जाइमर्स की बीमारी? देखो ऐसा नहीं है, बार बार रिवीजन करोगे तो चीज़ें आपकी याद हो जाएंगी, ये चीज़ बिल्कुल अलग है, ठीक है। आगे चलते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन बनता है, एक अवार्ड है जिसका नाम है, देखो ये इंग्लिश में लिखा है, इसका नाम है Academy des Beaux Arts photography award, जिसको बोलते हैं विलियम क्लेन पुरस्कार, से किस भारतीय फोटोग्राफर को चुना गया है? तो यहाँ पर रघु राय नाम के एक भारतीय फोटोग्राफर है जिन्होंने इस अवार्ड को कह सकते हो जीत लिया है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ये एक फोटोग्राफी का अवार्ड है जिसका नाम एक बार अच्छे से आप लोग देख लेंगे, Academy des Beaux of photography award, जिसको विली विलियम क्लेन पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। ये रघु रॉय को प्रदान किया गया है। रघु रॉय का फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि उन्हें फ्रांस यानी कि उन्हें पेरिस यानी कि फ्रांस में 30 अक्टूबर को इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। इस अवार्ड की जो इनामी राशि है वो है 1,20,000 यूरो, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, अब शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का रिवीजन। सभी लोगों से रिक्वेस्ट है आंसर जरूर करना, छोड़कर मत चले जाना। पूरा वीडियो देखने के बाद में कमेंट नहीं करते हो सबसे ज़्यादा खराब यही चीज़ लगती है। इंटरनेशनल डे ऑफ पीस 2019 किस दिन मनाया गया? सुप्रीम कोर्ट में इस समय न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी हो गई है? हाल ही में इसरो ने गगनयान प्रोजेक्ट के लिए किस संगठन के साथ में समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए हैं? सभी क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दे देना। अगर आपको वीडियो एक परसेंट भी अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें।